Radhe radhe मित्रों, मैं ज्योति सिंह आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Kanha ladies care में। मित्रों, pregnancy के दौरान प्रेग्नेंट लेडी और उसके गर्भ में पल रहे बच्चे को टेटनस इन्फेक्शन से बचाने के लिए टिटनस टॉक्साइड यानी टी.टी का वैक्सीन लगाया जाता है। टेटनस एक जानलेवा और लाइलाज बीमारी है जिसका कोई इलाज नहीं है। टेटनस नाम के बैक्टीरिया से इन्फेक्टेड होने पर यह बीमारी होती है। नॉर्मली ये बैक्टीरिया मिट्टी और धूल में पाया जाता है और अगर आपकी बॉडी में कहीं कट या फट जाता है तो वहाँ से आपकी बॉडी में एंटर कर जाता है। टी.टी का इंजेक्शन लगाने पर आपकी बॉडी में इस रोग के अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बनने लगती हैं, जो कि टेटनस बैक्टीरिया से लड़कर आपको इससे बचाती है। आपको टी.टी का इंजेक्शन इसलिए लगता है क्योंकि इंजेक्शन लगवाने के बाद इस रोग की एंटीबॉडीज़ आपके बेबी तक भी पहुंचती है, जो आफ्टर बर्थ उसे टेटनस से कुछ महीनों तक बचाए रखती है। डिलीवरी के बाद जब बेबी का अम्बिलिकल कॉर्ड यानी गर्भनाल काटा जाता है तो उसके बाद उसे इस इन्फेक्शन का सबसे ज़्यादा डर होता है। बच्चे को टी.टी का वैक्सीन नॉर्मली बर्थ के सिक्स टू एट वीक के बीच में डीटीपी के टीके के रूप में दिया जाता है। आपको pregnancy में टी.टी का इंजेक्शन कब लगेगा और कितने इंजेक्शन लगेंगे, ये इस बात पर काफ़ी हद तक डिपेंड करेगा कि आपने प्रेग्नेंट होने से पहले टी.टी का इंजेक्शन कब लिया और आप कितनी बार प्रेग्नेंट रह चुकी हैं, साथ ही आपकी दो pregnancy के बीच गैप कितना है। अगर आपकी ये फर्स्ट pregnancy है और बचपन से लेकर बड़े होने तक आपने सारे टीके रेगुलरली लगवाए हैं, तब आपको टी.टी के बस दो ही इंजेक्शन लगवाने होंगे और हर इंजेक्शन के बीच फोर वीक का गैप होना चाहिए। इंजेक्शन आपको किस मंथ में लगेगा ये आपकी डॉक्टर डिसाइड करते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का कहना है कि अगर प्रेग्नेंट लेडीज़ को कभी वैक्सीन नहीं लगा या उनके वैक्सीनेशन का कोई रिकॉर्ड नहीं है तो उनको pregnancy के स्टार्टिंग में ही टी.टी का फर्स्ट वैक्सीन लगवा लेना चाहिए। उसके फोर वीक बाद सेकेंड, फिर after six month third vaccine लगनी चाहिए। इसलिए हो सकता है कि डॉक्टर आपको फर्स्ट मीटिंग के दौरान ही टी.टी का इंजेक्शन लगा दें। अगर आपको फर्स्ट pregnancy के दौरान तीन इंजेक्शन लगते हैं तो आपकी बॉडी में पाँच साल तक टेटनस के एंटीबॉडीज़ मौजूद रहेंगे। अगर आपको फर्स्ट pregnancy के दौरान दो इंजेक्शन लगते हैं तो फिर आपको तीन साल तक टेटनस होने का खतरा नहीं रहेगा। इस दौरान अगर आपको सेकेंड pregnancy रुक जाती है तो हो सकता है कि आपको सिर्फ बूस्टर इंजेक्शन ही लगे। टेटनस का इंजेक्शन लगने पर आपको पेन हो सकता है, इसलिए डॉक्टर इसे हाथ में लगाने की बजाय आपके बटेक पर लगा सकते हैं। अगर आपको टी.टी का इंजेक्शन लेने के बाद पेन ज़्यादा हो तो आप इसे बर्फ़ से सिकाई कर सकती हैं। पेन को कम करने के लिए किसी भी तरह का पेन किलर मेडिसिन लेने से बचें।
अगर मेडिसिन लेना बहुत ज़रूरी लगे तो आपको डॉक्टर की सजेशन से पैरासीटामोल टैबलेट लेना चाहिए। अदरवाइज़ बेटर यही रहेगा कि आप इंजेक्शन वाली जगह को बर्फ़ से सिकाई करती रहें। मित्रों, आई होप आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि मेरे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिले। धन्यवाद।